कि नमस्कार दोस्तो में गनेश्राम आदित स्वागत करता हूँ आपका इस CGPSC मुख्य परिच्छा के क्वेश्चन पेपर एनलिसीस प्रोग्राम में दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि Conversion Community जो है CGPAC मुख्य परिच्छा से सम्मंदित जितने भी पेपर्स हैं उन सभी पेपर्स का analysis कर रही है और उसे series में मैं आपके सामने समाज सास्तर के question paper का analysis करने वाला हूँ और इस analysis के तहट हम ये देखेंगे कि समाज सास्तर में किस प्रकार से प्रस्ण पुछे आते हैं और उन प्रस्णों को हमको किस प्रकार से हल किया जाना चाहिए तो बिना विलम किये हम सिधा सिधा syllabus पे चर्चा करते हैं तो ध्यान रिखेंगे दोस्तों सबसे basic तयारी का पहल करना अर्थात आप किसी भी विसाय के त्यारी कर रहे हैं तो syllabus को आपके सामने रखेए और उस syllabus में जिन जिन पॉइंट को दिया गया है उसी पॉइंट के according आपको उस्ते को पढ़ना है तो हमको भी काम करना है तो समाज सास्तर में जिन विसेयों को दिया गया या जिन टॉ topic's को डिया गया है उनी topics को हमको अधियन करना है उससे ज्यादा अधियन नहीं करना है बहतistes यहांडी नहीं नहीं करना है हमको question paper के according हमको अपनी ठाएरी करना है ताकि हम समा जब भी पेपर हो और उस पेपर में इस प्रकार से प्रस्न पुछे जाएं, तो उस पेपर को हम आसानी से हल कर सकें, तो इस बात को विशेज ध्यान रखेगा, ज्यानी नहीं बनना है, समाज सास्तर का या दर्सन सास्तर का, हमको क्या बनना है, हमको इतना योगेता हमको अर्जित करना है, जिस यह दूसरा point, दूसरा slide, यहां ध्यान रेखिएगा दोस्तों, आप देखिए, यह हमारा syllabus है, तो इस syllabus में समाने रूप से हम क्या देखते हैं, हमारे पास कितने number के, present पुछा आते हैं, तो पहला है दो number के, present पुछा आते हैं, दूसरा चार number के, 8 नंबर के, और 10 नंबर के इस paper से 15 नंबर के परस्ण नहीं पुझे आते हैं, ध्यान रिकेगा 15 नंबर के परस्ण हमारे ठीक इससे अलग section में पुझा जाता है, हमको focus करना है, ठीक 2 नंबर, 4 नंबर 8 नंबर और 10 नंबर, तो सबसे पहले हम इस syllabus की चर्चा कर लेते हैं कि कहां से किस प्रकार के परस्म पुछे जाने की संभावना है चलिए तो ध्यान रखेगा जैसे कि आप देख रहे हैं समाज सास्त्र फिक यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट है अर्थ अर्था समाज सास्त्र क्या है समाज क्या है फर्म नंबर से ज्यादा बड़ा का नहीं होगा दूसरा है चेत्र एवं प्रकृति चेत्र एवं प्रकृति यह दो नंबर में आँ ही नहीं सकता अर्थाथ जब भी आपको समाज सास्त्र के चेत्र और समाज सास्त्र की प्रकृति के बारे में प्रस्म पुछेगा वो कम से कम चा थे यह रही होता तो दो नंबर और चार नंबर में देश सकते थे परंतु यहpek विंगित प्रतर इंपंबस इसे लिए आठ नंबर से संबंद ये ऐसा पॉर्षन है जिसमें दो नंबर से चार नंबर से भी प्रस्न पुछे जा चुके हैं जैसे कि समासास्तर का आर्थसास्तर से संबंद समासास्तर का राजनितिक विज्ञान से संबंद समासास्तर का मनो विज्ञान से संबंद तो इस प्रकार से प्रस्न हमा साजिक समू, जनरिती, लोकाचार, यह जो आउधारना है, यह समाज सास्त्र के प्रात्मिक आउधारना है, और यहां से किस प्रकार से प्रसंद पुछे जाएंगे, तो ध्यान रिखेगा, यहां पर फूल रेंज आउफ मोसन मिलता है, अर्थात, फूल रेंज मिलेगा, जिस समाज के प्रकार, इस प्रकार से लेके इसकी कोश्चन को दो से चार में और चार से आठ में कनवर्ट किया जा सकता है, तो मतलब आपको घबढ़ानी की जूरत नहीं है, क्योंकि जब भी आप समाज पढ़ेंगे, तो समाज का अर्थ भी पढ़ेंगे, समाज की परिभासा सोता हो जाएगी, क्यों? क्योंकि आप जब समाज पढ़ेंगे, तो समाज का बाकी कंपोनेंट या बाकी एसपेक्ट को भी आप तैरी करेंगे, उसी प्रकार से समुदाय, समीती, संस्था, समाजी, समूद, जनरीती, लोका चार पे भी यही चीज़े लागू होता है, तो जनरीती या लोका चार के मद्द अंतर कीजे, तो यह आपका चार नमबर, आठ नमबर इस प्रकार से भी प्रस्निया पर पुछे जा सकते हैं, चलिए अगला हमारा प्रस्न है, अगला हमारा टापिक है, व्यक्ति एवं समाज, इन दोनों के बीट पे समाजिक अंतर क्रिया होती है, इस्थिती भूमिका क्या होती है, संस्कृति एव्यक्ति तो समाजी करन ये क्या है, तो यहां से भी दोनमबर, मतब स्टार्टिंग से ही आपका प्रस्न बन सकता है, जैसे की, समाजिक अंतर क्रिया किसे कहा जाता है, समाजिक अंतर क्रिया को समझाईए, वाट इस इस्थिति और भूमिका इंडिविज्वली भी प्रस्न पुछा जा चुका है समाज सास्त्र में स्थिति से आप क्या समझते हैं या स्थिति को परिभासित करें स्थिति का मतलब होता है तो यहां से दो नमबर के प्रस्न पुछै जा चुके हैं चलिये अब हम आते हैं हमारे अगले पॉइंट में संस्कृति एवं व्यक्तितों समाजी करें इन दोनों के ले लेते हैं देखेगा जैसे ही संस्कृति का व्यक्तितों से जोड़ा है अर्थात यहां संस्कृति से और व्यक्तित इन दोनों को को रिलेट करके प्रसंद पुछेगा तीक यह प्रसंद जो है आपका चार नमबर, आठ नमबर में संभावित हैं, क्यों? क्योंकि परिभासित सब्दावली की रूप में अगर पुछेगा, जैसे कि आप से ये पूल दे, संस्कृति क्या है, ये दो नमबर का बनता है, ठीक है, वेक्तितो क्या है, तो ये दो नमबर का बनता है, लेकिन यहां करके पुछेगा आप से, तो ये आपका फिक्चार नमबर से भी आगी जा सकता है, आठ नमबर में ज्यादा अच्छे तरीके सी ये जस्टिफाई होता है, चलिए दोस्तो, अब हम देख लेते हैं, अगला टोपिक हमारा, इंदू समाजिक संगठन, जैसे ही हम इंदू समा पुछा जा सकता है, दो नमबर में, धर्म का तत्पर क्या है, पुरुसार्थ का तत्पर क्या है, आप वन विवस्था से क्या समझते हैं, पुरुसार्थ आप आप आश्रम विवस्था से क्या समझते हैं, तो ये जो है, दो नमबर और चार नमबर दो नमबर बनता है, ले यहां से थोड़े बड़े प्रस्न पुछी जाने की संभावना है जैसे कि आश्रम विवस्था क्या है इसका भारती प्रमपरागत भारती समाज में क्या महत्त होता इस प्रकार से यहां पर थोड़े बड़े प्रस्न पुछी जा सकते हैं अगर इसको परिभासिक सब्दावली की रूपी पुछा जाएगा तो दो नमबर जैसे ही आप से ये पुछा जाए कि समाजिक अस्तरिकरण क्या है इसके महत्तो को समझाए तो वो 4 नमबर और 8 नमबर में जा सकता है ठीक है चलिए अब हम देखते हैं समाजिक अस्तरिकरण के अंतरकत हमारे सिलेबस में जाती और वर्ग नमक दो अवधारना को दिया गया है तो इंडिविज्वली जाती क्या है, वर्ग क्या है, इस प्रकार से दो नमबर, चार नमबर भी ये दोनों पर परस्न पुछे जाते और पुछे गए भी है, लेकिन ये जो जाती और वर्ग है, इसके निर्धारक कारक के रुप में अगर परस्न पुछेगा, तो वो परस्न जो है आठ नमबर में और दस नमबर में भी जा सकता है, तो ध्यान रखेगा, ये ऐसा पॉइंट है, जो काफी बड़ा है, जाती क्या है, जाती का भारती समाज में क्या महत्तो है, तिक जाती का निर्धारक क्या है, क्या जाती जो है, क्या जाती को परिवर्थित कर सकते है क्या जाती जो है ठीक है एक वर्तमान समाज में या वर्तमान आदूनिक समाज के ह Porsaji की इसकी क्या प्राफसंगिक लिगता है तो इस प्रकार से परस्थन पुछे जा सकते हैं नेस्ट हमारा टॉपिक है समाजिक प्रक्रियाएं अर्था सोसियल प्रोसेसेज, ध्यान रखेगा, समाजिक प्रक्रियाएं के अंतरकत हमें पढ़ना है, समाजिक अंतरक्रिया, सहयोग, संधर्थ और परतिस परदाथ, तो ध्यान रखेगा, पहला पॉइंट तो प्रस्न वह ही है कि what is mean by social processes अर्थार समाजिक प्रक्रियाएं क्या है तो समाज में होने वाले विविन प्रकार के जो चीजें है जैसी कि सहयोग संधर्थ परतिस परधा इनी चीजों को हम समाजिक प्रक्रियाएं के नाम से जानते हैं जैसे कि माल लिए आप से यहां से यह प्रस्म पुछेगा सहयोग क्या है संघर्थ क्या है प्रतिस परधा क्या है तो पहला तो इन तीनों का दो नंबर चार नंबर में इस प्रकार से परस्म बनेगा इसके परिभासिक सब्दावली की साथ से सहयोग क्या है सहयोग के पर्मुक्तक्टों को बताएं तिक संघर्ष क्या है समाज में संघर्ष को समझाएं ठीक है प्रतिस पर्धा क्या है अर्था यह तो दो नंबर चान नंबर में यह बन गया लेकिन इससे आगे भी प्रस्ट बन सकता है जिसे सहयोग क्या है वतम अब आपसी ये भी प्रस्म पुछा जा सकता है कि संघर्स का अथा कंफ्लिक्ट का कंपटिशन से क्या संबंद है संबंद का मतलब बेसिक रुप से डिफरेंस में प्रस्म पुछेगा अब ध्यान रखेगा सबसे पहला प्रस्म यही बनता है कि समाजिक परिवर्थन का अर्थ क्या है या समाजिक परिवर्थन को किस प्रकार से परिभासित क्या जा सकता है यानि दो नमबर और चार नमबर का प्रस्म जो है आपको इस रुप से मिलेगा अब आज यह आगे जैसे कि समाजिक नियंतरन के साधन एबम अभी करन पुछा यह आपका जंप कर गए आठ नमबर और दस नमबर में अर्थाद जो सोशल कंट्रोल है इसके क्या क्या साधन है क्या क्या एजनसी तो यह परस्म आपका बड़े नमबर में पुछा जाएगा तो आपको उसी प्रकार से डील करना है कैसे डील करना है तिक एक विसेस फॉर्मेट को मैं आपको बाद में बताऊंगा सबसे लास्ट में चलिए अब हम देख लेते हैं समाजिक परिवर्थन की प्रक्रियां यह भी आपका बड़ा प्रस्म बनता है आठ नमबर और दस नमबर भी यह प्रस्म पुछे जा सकते हैं सोशल जो चेंजेज हैं इनके प्रोसेसे क्या है किस प्रकार से सोशल चेंज होते हैं और इसके फैक्टर्स क्या है तिक इन दोनों पे भी आपका जो प्रस्म पुचेगा, वो बड़े प्रस्म पुचे आने की संभावना है, चलिए, अब देखते हैं हमारा अगला पॉइंट है, भारती समाजिक समस्या है, तो ध्यान में रखेंगे दोस्तों, समाज में हम समाज सास्त्र का अध्यन इसलिए क कि समाज सास्त्री के इस प्रकार के अध्यन का थिक है, विधी विधान या नियमा वली में इसका उप्योग किया जा सकता है, अर्थार दिखेगा, संसच कानून बनाती है, संसच जो कानून बनाती है, तो उसका एक सोसल एस्पेक्ट भी होता है, तो ध्यान रखेगा, इस कानून बनाया जाता है, तो इस प्रकार के छितर से समंदित लोगों को भी उसमें सामिल किया जाता है, उनके मत को पूछा जाता है, तो सीधा-सीधा मैं आपको ये बताओं, कि जो समाजिक विधान बनते हैं, समाजिक जो कानून बनते हैं, उसमें समाज सास्त्रियों का, म समाजिक समस्या का अर्थ क्या है समाजिक विघटन का अर्थ क्या है लेकिन अगर समाजिक विघटन के अर्थ के आगे परस्म पुछेगा तो आपका आगे तक जा सकता जिसकी समाजिक विगटन को समझाए तिक वर्तमान समय में किस प्रकार से समाजिक विगटन हो रहा है और इस विगटन को रोकने के क्या क्या उपाय दिये जा सकते हैं तो यह बड़ा परस्थ बन गया अब आए इसी के अंतरगर ध्यान रखेगा तिक नियम हिंता अलगाव विशमता इसी के अलगाव होता है उस अलगाव को समाप्त करने के क्या क्या उपाय है ठीक है समाज में विशमता पाई जाती है तो इस प्रकार के समाजिक विशमता को समाप्त करने के क्या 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 उपाय है कहने का तात पर है यह जो तीनों पॉइंट है दो चार आठ तीनों में संभावि इसलिए हैं, क्यूद्कि यहां पर इस परस्ण के साथ और एक परस्ण को सामील की बिज्ञा जाएगा ध्यान रखेगा, अब आता है आपका एक अलग चीज़ जिसको हम समाजिक सोद एवं पर्विध्या कहते हैं ध्यान रखेगा, समाज सास्त्र जो है तिक ये एक प्रकार का विज्ञान है या ये एक प्रकार का कला है इसकी चर्चा समाज सास्त्र के साथ साथ विभिन विज्ञानों में भी होता है हर विज्ञान हर विशा जो है अपने आपको विज्ञान बनाने का प्रयास करता है क्यों कि उसकी प्रमाडिकता सिद्ध होती ह तो समाज सास्त्र जो है, समाजिक सोध का अध्यन करता है, समाजिक परविध्या किन परविध्यों का उपयोग करता है, जैसे कि समाजिक अनुसंधान के उद्धेस हमको पढ़ना है, समाजिक घटनाओं के अध्यन में विज्ञानिक पढ़ना है, वस्तुनिष्टा क्या है, तट्थे कत्री करन करने कि क्या क्या तक्नीक है किन उपकरणो अर्ठात अवलोकन सक्ष्टकार प्रस्णावली और अनुशुची के मार्थ्यम से क्या जाता है इनको पढ़ना अब इनको एक एक कर के देख लेते हैं जैसे कि सबसे पहला परस्ण यह होता है समाजिक सोधि क्य समझते हैं इसका क्या महत्तो है तो यह दो नंबर चार नंबर में यहां से इस प्रकार से पुछा जाएगा अगला पॉइंट है हमारा समाजिक समाजिक अनुसंधान का क्या उद्येश है तो दियान रिखेगा यह प्रस्ण जो है आपका चार से आट में आगला में भी दस में पुछा जा सकता है तीक अनुसंधान का क्या उद्येश है। आगे हम हम देखते हैं ठीके विज्ञानिक पध्धती का उपयोग समाज सास्त्र में विज्ञानिक पध्धती का उपयोग किया जाता है अगर हम इस प्रकार से कहें समाज सास्त्र विज्ञान है परिवासित करें या समझाएं ठीक समाज सास्त्र किस प्रकार विज्ञान है समाज विज्ञान करता है किस प्रकार से उपयों करता है विज्ञानिक प्धती का मतलब पहले आउलोकण किया जाता है जैसे समाज कोई भी एक चिज़ यहां जैसी कि आधा लेकły कोर्वाइयरայरा खरें कि बात कर लोकन करते है फिर उसको लेव में लाकर असका परिछन करते हैं परिछन करने के बाद उसका हम वर्गी करन करते हैं वर्गी करने के बाद के पर तह treat है पर फिर शuen Behind करते हैं सर्वमान यसे धान्त के रूप में चलिए अब आए समझते हैं समाजी के घटना यह हो गया हमारा वस्तुनिष्टता क्या है और वाट इस मिंड़ अब्जिक्टिविटी अब्जिक्टिविटी का अर्थ क्या है यह परस्ण आपसे पुछा जाता है इसके बारे में ह समाजया समाज सास्थ्र में आता है यह आपका चार और आठ नंबर के SARAH समाज सास्थ्र में किनकी किन माध्यमों से परस्ता जाता है यह जो तो चार पॉंट्ट आपको दिये गएं सबसे नॉंबर सोब करो तरष क्या है सक्षातकार का क्या महत्त्य इसे आप क्या समैस्थे क्या समझ्टे तो यहां से जब इसको कि पुछा जाएगा लेकिन अगर आप से यह भी पुछा जा प्रस्तनवली की कितने प्रकार हैं? और उस प्रस्तनवली का उप्यों किस प्रकार से किया जाता है तो ये प्रस्न जो है आपका आठ नंबर में भी जा सकता है तीकर अनुसुची क्या है अनुसुची का अर्थ आप क्या समझते हैं अनुसुची की कितने प्रकार होते हैं तीकर इस प्रकार से यहां पर प्रस्न पूछ के आपको इस प्र स्रमानिक नोट्स होना चाहिए आपके सामने और उस नोट्स में सारे सिलेबस के यह सारे पॉइंट होने चाहिए तो देखेगा अगर आप कोई भी एक नोट्स को पढ़ते हैं किसी भी एक नोट्स की बात करें है तो 80 से 90% आप उस सिलेवस को कम्प्लीट वहीं पर कर लेते हैं कि आया समझ में क्योंकि यहीं तो पुछेगा कि समाजिक सोध क्या है अब ऐसा तो नहीं पूछेगा कि भा मतलब भारत का पाकिस्टमी देसों के समाजिक सोध के प्रारूप में किस परकार का अंतर है कहने का मेरे त सिलेवस में सिलेवस के जो प्रमुक्त अंतरों को देखेगा अगर उसके अंदर को अन्य टॉपिक्स अंदर में है तो वहां सी प्रस्ञों डिडराइव्ड हो सकता है जैसे कि मान लीजे समाजिक सोध क्या है तो समाजिक सोध में एक इन किन पर परकार के परविद्य का आपको ये करना है कि ये जो प्रस्न है या ये जो टॉपिक है इन टॉपिक से रिलेटेड सीधा सीधा चीज़ें आपको आनी चाहिए जैसे कि समाजी करन तो समाजी करन का अर्थ क्या है या न चाहिए समाजी करन का समाने ताथ पर क्या है ये जानना चाहिए समाजी करन के कि होता है वो किन इस तरों में होता है तो इस प्रकार के समाने चीजों को जानना है सभी के प्रस्पेक्टिव में जैसे कि अलगाव क्या है इस अलगाव के अधारना को किस ने दिया किस परिपेक्ष में दिया ठीक है इस अलगाव का क्या महत्व है वर्तमान समाजिक समा वर्तम नमबर चार नमबर आठ नमबर और दस नमबर में तिक 2-4-8-10 अब हम आ जाते हैं हम देखते हैं कि विगतवर्फ के प्रस्न जो है किस प्रकार से आये थे तो अगला हमारा टार्गेट है कि हम क्योश्टन पर पर को देख लें कि किस प्रकार से प्रस्न पुछे गया है यह पहला यह परस्त है जो पहला टापीक से रिलेटेड़ है कि समाज की विषैस्ताि के बताहिए इसको आपको दो number में लिखना है कैसे लिखेंगे खाल सuvre समझेगे संब इसको समाज की विसेश्ता थो अगर देहांinstall रखेगा इस दो नंबर के प्रस्ट में अगर आप उत्तर पुस्तिका को देखेंगे तो वहाँ पर आपके लिए तिन से चार लाइन का उपयोगत रह गए मतलब इस पेस काफी कम रहता है तो आप इसमें यहाँ पर ऐसा नहीं लिख सकते हैं कि समाज का अर्थ इस प्रकार से है यानि स समाज को यहाँ पर आपको बिल्कुल परिभास्ट करने का जुरूत नहीं है दो नंबर का मतलब हो गया कि कॉंक्रीट वे पे जो प्रस्ट पुछा है उसको उसी रूप में हमको डिलीवर करना है तिक जादा आगे पिछे नहीं करना है जैसे कि समाज की विशेस्ता बताए पॉइंट नंबर 4 ऐसे करके लिखेगा कुछ लोग ऐसे करते हैं ध्यान रिखेगा 1,2,3 और 4 तो इसमें दिक्कत यह है कि इधर काफी स्पेस छूड़ जाता है तो इस प्रकार लिखने के बजाए इस प्रकार से लिखें ठीक है लाइन के साब से आप पहली विशेस्ता को लिख लीजे जहां पर खतम हो रहा है स्पेस वहीं से दूसरी विशेस्ता को लिखेंगे इस से क्या होगा कि आप जादा से जादा कंटिट आप दे सकते हैं अगर आप इस फॉर्मेट में लिखेंगे तो ध्यान रिखेगा क्या पता यह जो है कम इस प्रकार से कोई भी को जहां तक जाता है वहां तक लिखेंगे तो यह होगे हमारे दो नंबर में तो समाज की विशेस्ता क्या हम चर्चा भी कर लेते हैं समाज की विशेस्ता क्या है समाज में ध्यान रिखेगा पारास्पित जागरुपता पायाता है समाज अबूर्थ है एबस्टेक्ट होता समाज में समानता के साथ साथ विसमता भी पायाती है समाज में सहयों के साथ साथ संघर्ज भी पायाता है समाज में अन्युन्यासृत्ता अर्था इंटर डिपेंडेंसी पायाता है तो यह जिन चीजों की मैंने चर्चा किया यह समाज की जिसेस्ता है चलिए अब अगले तो वह प्रकृति भी निर्वर करती है जैसे कि अभी हमने बताया समाज की विशेष्था क्या है हाँ तो भई इस प्रकार से पॉइंट अराम से डालिए आप इसको डारेक्टली लिखेंगे आप पुली स्टॉप करके लिखेंगे तो वह उतना इंपक्ट फूल नहीं होगा तो उससे अच्छा है कि आप इसको क्या करें इस प्रकार से तिक बुलेट पॉइंट दे दे या नमबर वन टू करके चलें लेकिन जनरीति क्या है इसको दो नंबर में हमको डिलिवर करना है कुछ निश्चित लाइन्स में तो हमको इसको पॉइंट नहीं देने जूरत है ह आप एक पॉइंट ऐसे कीजिए जन्रिटी को परिभासित करजिए दूसरे पॉइंट में उधारन लिख लिजे तो इस प्रकार से दो पॉइंट में आप इसको लिख सकते हैं जन्रिटी क्या है जन्रिटी का अर्थ होता है जन्ता की रिती अर्था यह जो है विवहार के एक प्रकार किरिती है, यह समू की आदत है, यह जो है ध्यान दिखीगा, अपेच्छा किरित इस्थाई आदत को हम जनरिती कहते हैं, ठीक, जब हम देखे, हमारी आपकी जो आदते हैं, जो थोड़ा सा इस्थाई होता है, तो उसी चीज़ को हम जनरिती कहते हैं, ठीक, और यह अ आदत की अपेक्षा थोड़ा सा स्थाई होता है यह विवहार करने के मानने तरीके हैं चलिए आईए समझ में अब देख लेते हैं समाजिक नियंतरन का आर्थ क्या है मैंने आपको बताए था ठीक यहां पर प्रस्ण जो है अर्थ की रूप से ही ठीक दो नंबर में पूछा तो ध्यान रिखेगा समाजिक नियंतरन जो है संपूर्ण समाज की रख्षा और समाज की विवस्था को बनाई रखने के यह ठीक एक स्थापित नियम कानुन होते हैं देखे होता क्या है कि कोई भी सिस्टम है यह जो नियंतरन प्रकृति ने हर स्थान पर रखा रहा है और वो नियंतरन इस परकार के इसलिए रखा जाता है कि जिस जगह पर हम हैं तिक उस जगह में सारी चीज़े विवस्तित हो चलिए अब मैं आपको समझा दे रहा हूं समाजिक नियंतरन क्या है समाज जो है तिक समाज में विभिन परकार के लोग होते हैं और इन विभिन पर फिर अब इस तीस चीजों को कंट्रोल करने के लिए समाज में यांत्रुन का इस्थापित होना अब आहर सेलिकिन आप इतना लम्बा लिखेंगे नहीं, आप क् size लिखेंगे समाजिक नियंतरर्ण जो है समाज की इस्थायट को बनाये रखने के लिए समाज के नियम कानून को प्रचलित रखने के लिए एक वीडी है जिसके माध्यम से लोगों के विवहार को नियमित किया जाता है लोगों के विवहार को नियंतरित किया जाता है यह हमारा समाजिक नियंतरन प्रवस्थिति के प्रकार लिखे तो प्रवस्थित के दो प्रकार होते हैं और अरजीद प्रियस्थिति आपका Um जिसको हम अपने महनत से प्राप्त करते हैं जैसे यह कलेक्टर बन गए जैसे आप डॉक्टर बन गए यह अरजीद प्रयस्थिति एक निया टोटा से इतना से बन गया निम्न हो चाहिवववा उच्छो तो उसको कहते अर्जित प्रास्थिति धियान रखेगा कौन सा अर्जित अर्जित प्रास्थिती ठीक है यह प्रस्थित प्रस्थिति का मतलब होता है वेक्ति को जंव के साथ जो प्रस्थिती प्राप्त होती है, उसी को हम प्रदत कहते हैं, हमारी योग्यता वहाँ पर काम नहीं आती है, कहने का मतलब है कि मैं जिस जगा पैदा हुआ हूँ, जिस परिवार में पैदा हुआ हूँ, जिस वर्ण में या जिस जाती में पैदा हुआ हूँ, वो मेरी प्र प्रदत है कहने का मेरे ताथ परे है ऐसा पढ़ जू को हम अपनी योगपिता propor हमें इसी प्रदत प्रस्तिती जन्म से प्राप्थ ऑर यह हमारे को प्राप्त होता है। यह में योगपिता का किसी परकार का योगदान नहीं होता है तो इस प्रकार से इसको डील कर सकते हैं आप इस प्रकार से लिखेंगा प्रदत प्रस्थिती की दो प्रकार होते हैं अर्जित प्रदत अर्जित प्रस्थिती जो है यह यह योग्यता विक्ति की योग्यता से प्राप्ट की जा सकती है जिसे कलेक्टर का पद ज जन्व प्रतिश परद्धा से आप क्या समस्ते हैं, तो परतिश परद्धा का मतलब होता है, कि कुछ निश्टित चीजों को या कुछ कम चीजों को प्राप्त करने के लिए ध्यान रखेगा, ठीक समाज में एक व्यवस्था का निध्यारन किया गया है, वो है हमारा परतिश परतिश परद्धा में बहुत सारे लोग कुछ कम चीजों को या कम पद को प्राप्त करने के लिए प्रयास करते हैं, और यह प्रयास नियम कानून के तहत होता है, तो इसी को हम प्रतिश परद्धा कहते हैं, जैसे कि आप PSC के त्यारी कर रहे हो, और PSC का पद जो है बहु पर 100 लोग है, और 100 लोग में बोलू जाओ भाई उठा लो, वो किस परकार से करेंगे वहाँ पर भगदर मत जाएगा, ठीक है, और आपस में धक्का मुकी करेंगे, तो ध्यान रखेगा, धक्का मुकी हुआ मतलब संगर्स हो गया, तो परतिश परद्धा जो है, एक परकार का समाजिक परक्रिया है, और इस समाजिक परक्रिया में, समाज में, जो भी कम चीज़ें होती है, जो पद होता है, ठीक है, उस पद को प्राप्ट करने का ये एक, ठीक है, इस थाई तरीका या कहें, ये एक विधी मानने तरीका है, तो ये हो गया हमारा परतिश परदा, कम समाजी परतिस परदा एक परकार की समाजिक परिक्रिया है । इस समाजी परिक्रिया में समाज में जो कुछ पर修त होते हैं जो की कम्थ संख्या करते हैं चलिए विज्ञानिक पध्धती क्या है तो समाज साथ में विज्ञानिक पध्धती का कहने का तातपर है कि जिन तरीकों से समाज का हम अध्यन करते हैं उसमें विज्ञानिक पध्धती को पॉलो करते हैं तो किस परकार से करते हैं तो ध्यान रखेगा हम बाकी विज्ञानों की तरह समाज समाज में बहुत बड़ा है ठीक इन तथ्यों का संग्रह करते हैं विज्ञान में भी तो यहां पर भी हम क्या करते हैं तथ्ये का क्या करते हैं संग्रह करते हैं ठीक जब तथ्ये का संग्रह हो जाता है तो फिर हम इसका वर्गी करन भी करते हैं क्या करते हैं वर्गी करन जब अलग-अलग वर्ग में हमन ने सथ्यों का वर्गीरण कर दिया तो वर्गीरण के बाद जो है अगर यह लागu इसको सवर्मान सिधान की रूप में लागू कर दिया जाता है। तो कहने का मेरा तातर है। जिस प्रकार विज्ञान में ऐलोकन करते है। ठीक है, दीक traveling कोई भी चीज़의 चाहें अंत्रिक्ष विज्ञान हो, biology हो फिल्सिक्स, physics हो, chemistry हो, जिस प्रकार से तो क्या इसका जो आपका आवर्थ गती है त्धिक्रव में की होगी क्यों आप देहें हैं आपने देखने के बाद आपने अपने लिए ने किया यूप thought of आपने वर्गी करण किया कि समाने गूर्ट की या समानलक्षनी रखना इसको इस कटेगरीं मी रखना तो इसी कटेगरी वाइज आपने उसका प्रती प्रकार से विद्धान में तीक कि इम उसी कहा कहा है लिखना कैसे है दो नंबर Low थो नमबर न तो जिस प्रकार से विज्ञान में अउलोकन' के माधियम से त cambi अकरण के बाद से उन ही तधियों का अरगवरगीकरण और उनी वरगईकरण के बाद में इसी अ माने सिद्धानopers का पतिपादन क्षा पाया जाता है तो इसी प्रक्रिया को हम वग्यानिक पधद्यती आद सब्से प्रमुक्ट तुक है इसमें वग्यानिक फट्शाथ है धार्व बस्टु का वस्टु के सास्टाल रिख ही वज्ञानिक पध्धती है चलिए यह हो गया अब हम बढ़ते हैं आगे के प्रस्नों में आगे के कुछ प्रस्न आप ध्यान रिखेगा इस प्रकार से हैं ठीक है जैसे कि यह पुरुसार्थ का समाजिक महत्यों क्या है यह चार नंबर का है तो सबसे पहले एक लाइन में प फिर उसके महत्यों का वर्णन करिए ठीक है चलिए दूसरा ध्यान रिखेगा नियम जैसे कि अब मैं बता दू पुरुसार्थ क्या है ठीक तो पुरुसार्थ का अर्थ क्या होता है ध्यान रिखेगा ठीक इसको आप पहले इसको डिफाइन करिए ठीक है जब वो डिफाइ है कि नियम हिंता की जो आउधारना है इस आउधारना को किस ने दिया है तो इस आउधारना को दिया है दुर्खिम ने तो आपको ये बताना है कि नियम हिंता की आउधारना का परतिपादन दुर्खिम के द्वारा किया गया है और यह समाज की एक ऐसी अवस्था है जिसमें नियम कानून का जो है कंट्रोल कम हो जाता है जिस परकार समाज में स्रम विवाजन बढ़ता है ति उसी परकार से समाज में नियम हिंता भी बढ़ती जाती है और इसी नियम हिंता का परिणाम आत्महत्या ह नुसुुची बताना है अर्थात नुसुची परस्थटी की परकार की इस Amazon गूती है सामने वाले वेयर को चान刃 पर भरता है यहчески सामने वाले वैक्टी को नब Ciao जाता है ठीक है यह चीज gossipy क्या है आपको यह बताना है इसी चर्चा करनी है तो चार नंबर में आपको क्या है इसरे अनुझी क्या है आपने अनुझी को define कर लिया उसके बाद पेरग्राफ per करके आप नंबर 22 दे सकते हैं इसके परमुख विसस्ता क्या क्या है तो मैं आपको इस परकार से आपको यह बता दे रहा हूं कि इस परकार का आपको पालन करना है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले परस्थ क्योंकि प्रस्थ का एंसर बताने के बजाए हम उसके फॉर्मेट पर चर्था करें तो ज्यादा अच्छा है चलिए अगला फॉर्मेट हम देख लेते हैं धर्म कुछ परस्थ को हल भी कर लेंगे चोटे मोटे परस्थ को क्योंकि हल करेंगा समय ज्यादा लगेगा आपके पास भी समय नहीं है ठीक धर्म की आवधार्णा को सबस्थ यह इन दोनों चीजों पर आपका पूरा फोकस होना चाहिए तो समय धर्म क्या अधार्णा यह प्रस्थ नहीं पर थोड़ा इस पेस रहेगा आपके पास आप लिखे धर्म का अर्थ जो है दो संदर्व यह लिया जाता है एक संदर्व है पस्चिमी संदर्व जिसमें धर् सब्सक्राकरा इस तिए सश्यकंषमे को क्या करना इस वर से संबन सब्सक्राइब करना इस धर्म का अर्थ थोड़ा निया भी बताते हैं नहीं है प्रते एक जो धर्म है अपने धर्म में दिये गया सिध्धान के अनुसारकारे करते हैं अपनी सिध्धानतों को मानते हैं तो वहां पर वह एक धर्म जो है अपने धर्म के पालन करने वाले लोगों को कंट्रोल करके रखता है ठीक है धियान रिखेगा ऐसे बहुत सारे विव जमसे ही कंट्रोल किया जा सकता है तो यह इसके महत्र की रूप में आ जाएंगे अगरा प्रस दिखिए वस्तुनिष्टिता से आप क्या समझते हैं समाजी का अनुसंधान में वस्तुनिष्टा की समझ्चा को स्वस्ट कीजिए हमको यहां पर क्या बताना है क्या है यानि वस्तुनिष्टिता क्या है पहले इसकी चर्चा कर लेते हैं what is meant by objectivity अब्जिक्टिविटी का अर्थ क्या होता जैसे कि माल जी यह marker है यह marker क्या है इसका wordन में करूँगा तो जो यह है उसी के सापेच में अध्यन करूँ कि हाँ भई ये black है ये इसकी लंबाइ जो है पांच इंच है तीक है इसका कार है लिखना तो ये क्या हो गया ये objectivity अर्धियन हो गया अब मुझको अच्छा लग रहा है यार ये कारा है अच्छा विशाय को थोप दिया तो अपनी विचार धार I Karl Noor जैसा है उसका उसी परिपेफ्षमें आध्यान वस्तु निस्तरता कहलाताई तो वस्तु निस्तरता विज्यान की प्रमखदेन आपको किसी भी विशाय को अगर विज्यान आप लिखेंगे कि किसी भी विशाय को विज्ञान बनाने के लिए वस्तु निष्टता पर्मुख पधती है वस्तु निष्टता का अर्थ यह होता है कि जो व्ट्व जैसा है उसका उसी परिपेक्ष में अध्यन किया जाना चाहिए ठीक है यही पर आपको विज्ञानिक पध्धती का नजरिया दिखाई देता है जैसे कि मान लिए अगर हम तितली का अध्यन कर रहे हैं अब मैं तितली का अध्यन में लिख दू कि यह हरा रंग का तितली है में मज़ा नहीं आ रहा है तो यह क्या है आपका अपना अपना नजरिया नहीं डालना है जो वस्तु जैसा है उसका उसी परिप्रिक्ष में अध्यन करना है समाधिक अनुसंद्धान में वस्तु निष्टता के समस्या यह समस्या है जैसे कि वस्तु निष्टता की समस्या यह क्या है मैं बता दे रहा हूं चलिए वस्तु निश्टता की समस्या का अर्थ यह होता है कि कभी-कभी जो अध्यन करता होता है जैसे कि मैं मालो समाज सास्तर का अध्यन करता हूं मैं किसी चीज का अध्यन करता हूं ठीक है मेरे कुछ मुल्य है मेरी कुछ मानेता है मेरे कुछ सोच है अगर व्यक्ति का यह यही मुल्य मानेता यही सोच उस अध्यन में आ जाए ठीक तो उसी को कहा जाता है अपने अनुसार अपने चीज्यों सब्सक्राइब हो गई तो इसका हल भी किया जा सकता है, इसका हल इस परकार से है, कि समाज सार्त में उन्हीं वेक्टियों को अध्यन के लिए भेजा जाना चाहिए, जो तठस्त रह सकते हैं, और इसकी लिए प्रसिक्षण दिया जाना चाहिए, तठस्थता बनाए रखना एक बहुती महत्पूर्ण चीज है बिना तठस्थ अध्यन के आप वस्तुनिस्थ अध्यन नहीं कर सकते हैं मगर बतलब जैसे कि ऐसे व्यक्ति को आप नहीं भेज सकते हो तो आपको बड़ा सिंपल सा यहां पर वस्तुनिस्थता क्या है कि समस्या है अब वही पर सव सवधारन व्यक्ति को देना है तो यह वह गया हमारा fixんと कर सल्ट माइachten एक वहां पर देखते हैं कि इस परकार से अब तो आठे हैं जो इस नंबर का जो परस्न है जादा कुछ अलग नहीं है इसे कि समाजिक परीवरतन परिवरतन होता क्या है समाज में आपको किन किन इस्थानों पर परिवरतन देखने को मिलता है आप यह बताएंगे कि परिवरतन क्या होता है अब दिखिए दुसरे जो इसका पार्ट है वहाँ पर यह बताया गया है कि सांस्कृतिक सिधानतों की यानि समाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक सिधानतों की विवेचना करें अर्थाद ये समाजिक परिवर्टन के किवल एक संदर्ब को पकड़ रहा है सांस्कृतिक संदर्ब को तो हमको पहले परिवर्टन में इस चीज को बताना है कि समाजिक परिवर्टन हो है क्या समाजिक परिवर्तन किस प्रकार से होता है और आपके दूसरे परेग्राफ में जाके ये बताना है कि समाजिक परिवर्तन में सांस्कृतिक जो चीजे हैं वो किस प्रकार से प्रभावी है या किस प्रकार से लागू होती है जैसे कि समाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक सिधांतों की विवेचना करना है तो जो संस्कृतिक सिधांत है उनको यहाँ पर व्याख्या करना है तिक आठ नंबर दस नंबर से केवल इस बात के लिए यह रहता है कि आप वहाँ पर ख़ला व्याख्या करने का छूट जादा है चलिए अगला आज ये समाजिक समस्या क्या है बाते समाज में महिलाओं से सम्दित परमुग समाजिक समस्या का विवेशन करिए तो सबसे पहले आप इसको डिफाइन करेंगे समाजिक समस्या क्या है तो समाज ज समाजिक संगठन है, समाज भी बहुत सारे लोग है, बहुत सारे संस्ता है, वो सारे चीज़े अपने अपने निर्धारित कारे को करते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कि हमारे हाथ में दर्ध हो जाता है, कहीं पर बिमारी हो गया, उसी प्रकार समाज का अगर कोई एक अंग एक पार्ट फंक्शन नहीं करता है या अपने निर्धारित कारे से अलग कारे करता है उसी को कहते हैं समाजिक समस्या अर्था समाजिक समस्या समाज में उत्पन होने वाली वह समस्या है जिससे समाजिक संगठन को ठीक हानी चार समस्या है ये क्या है समाज तो है समाज में एक आपका विमारी है वस्जावरिटी एक विमारी तो पहले में आपको यह बताना है लेकिन यहाँ पर हमको दूसरे पॉइंट में बता रहा है, महिलाओं से सम्दिक प्रमुक समाजिक समस्या, हम यहाँ पर किस चीज की चर्चा करेंगे, हम यह बताएंगे महिलाओं की समाजिक समस्या है, विस्यावरित्टी, ठीक है, और यह विस्यावरित्टी जो समस्या है, किसी निश्चित वर्ग की महिलाओं को है जिसे परितक्त महिला जो डैवर्स्टी महिला होती है ऐसे लोग होते है जो बहुत सारे ऐसे महिला होती है जिनको घर्च निकाल दिया जाता है तिक वो समाद में तिक है कहीं भी रहते हैं तो वो महिलाओं जो मजबूरी में अपनी आजिवी का अपनाने के लिए किसी भी प्रकार से अपने आपको मतलब जीवित रखने के लिए इस प्रकार के चीज़ों को वो पालन करती है आज ये दुसरे पॉइंट में घरिलू हिंसा ये भी एक प्रकार का क्या है समाजिक समस्या महिलाओं से सम्मंदित है तो आप महीला पआपको करेंड़ करना है अब बच्चों में बच्चों में भी आप ध्यान रखी रहा हैं टुक है झाल्ड का बच्चों का ठीक है ब़िपार होता है उस वेपार में ये जो महीला जो बच्चे या इनके अंगों को तश्करी के रूप में प्रयूप्त किया जाता है तो महिला से समावन सकते महिला को भहुत सरे ऐसे समाज जी समाज में महिला और सिक्षा को प्रताहित नहीं किए हारारация समान रुप से महिला जो है बहुत आगे बढ़ चुके हैं इनका इस्तर जो है सिक्षा का बहुत अच्छा हो चुका है तो उस इस्तर तक का नहीं दिया जा रहा है उसको उस योग नहीं माना जा रहा है तो यह भी महिलाओं से समधित समाजिक समस्या है महिलाओं से समधित समाजिक समस्या ग्रूप में हम पर्दा पर्था को भी देख सकते हैं पर्दा पर्था पर्था को भी आप यहां पर लेख कर सकते हैं कहने का मेरे पहरा पहरा ग्राफ में आप समाजिक समस्या क्या यह बना टीक है उसमें लिखेगा सिक्षा उसको डील किजे चौथा पॉइंट लिखे उसके बाद उसको डील किजे और लास्ट में कंकूलूजन में आप दिखे कि आधुनिक परिवेस में आधुनिक समाज में जहां पर पूरे विश्व में आप इस प्रकार से हम को देखने को मिलता स्कतियु को समाजिक च्छेतर नाम आइं जो परमुख राजी के मुख्र मंतरियां हैं उन सारे नाम ले के आप वहाँ पर इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं विग्यानिक छेतर में दिखेगा तीक है कमर्सियल बिजनेस छेतर में दिखेगा इंद्रानुई है इस प्रकार से बहुत सारे महिला हैं जिनका आप नाम ले सकते अंतरीच के छेतर में देखे कालपना चावला गई थी ठीक है अब सुनीता विलियम्स गई थी भारत से संबंदीत जो है या कहीं भी केवल भारत का उधारन आप नहीं लेंगे तब भी चलेगा आप बाहर के भी ले लेकिन भारत के उधारन लेंगे तो ज्यादा उप्योगत रहेगा तो इस प्रकार से उधारन सहित आप अपने एंसर को प्रासंगीग बनाएए वर्तमान परिपेक्च में कूल मिला के मेरा तात्र पर है कि जो चीजे हैं वो आपको आते हैं समाजिक समस्या क्या है यह पता है तो आकर फोकस करना है पोस्टन करना है के लिए किस परकार से प्रकार से पूछे जा रहा है वर कि प्रकार कहां gotta किस परकार से हैंडल करना कूल मिलाक के दोस्तों सब चीज पता होने के बावजूद व्यक्ति कहां पर पिछड़ता है अब ध्यास में आप पूर वर्ष के प्रसनों को लीजे उसको बैठिया उसको सॉल्व किजिए लेकिन यह जो सॉल्व करते हैं विदिन लिमिटेड टाइम में कीजिए ऐसा नहीं क कि दिन भर में हम कहीं जाके एक पेपर को ठीक हल कर रहे हैं दिन भर में करेंगे तो आपके पास बहुत सारे आइडियाज आएंगे अलग-अलग समय में लिमिटेड टाइम में कम समय में निर्धारिस समय में ठीक है जहां देखिएगा कोई भी एक प्रसन को पढ़के ठीक और उसको पहले तो खुद भी एक्जामीन कीजे आपने दोस्तों से अपने टीचर से भी एक्जामीन कराईए और वहां से फीडबेक लिजे कि इसमें किस प्रकार से सुधार किया जा सकता है फिर उस फीडबेक को एपलाई करते हुए उसी परसन पत्र को फिर से एक बार ल यह प्रकार से टेस्टे सीरीज देने का फायदा यह होगा कि आपको परसन बनाने का आदर जल जाएगा बहुत सारे अभ्यारती ऐसे होते हैं कि उनका परसन छूड़ जाता है तो यह समझ से अभी यहां पर निराकरण हो जाएगा कहने का मेरे तात्यपर फिर से होई है कि मैच है तो मैच को केवल मैच में निकलना उससे पहले आप घर में प्रैक्टिस कर लें तो बस यह बहुत जारा कुछ करना नहीं होता है कुछ निष्ची चीज़ों को अध्यान में रखना है और एक आपको बना के चलना है कि हम इन जब मेंस का आप करेंगे तो यह कंसर्प्च वलाई जैसे है इसका डिसकुसन भी आपकर सकते हैं आपने दोस्तों के साथ एक गुरूप बनाईए जिसमें आप परिवार क्या है नातिदारी क्या है ठीक है समाजिक संगठन किसको कहते हैं तो जब यह सारी चीज़ आप सून सुन के बोल बोल के अभ्याइद हो जाएंगे तो कम से वीडियो अगले सेशन के साथ फिर से हाजी होंगा तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार